नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। दोस्तों आइए देखते हैं नवंबर 2023 का प्रतियोगिता_दर्पण और क्रॉनिकल का बहुत ही महत्वपूर्ण currentaffairs का प्रश्न पार्ट टू यह है। पहले देखते हैं, पहला प्रश्न देखिए कि 106 एक सौ छठा संविधान संशोधन अधिनियम 2023। तो सबसे महत्वपूर्ण कि इसे नाम क्या दिया गया है, तो इसे नाम दिया गया है नारी शक्ति वंदन अधिनियम। नारी शक्ति वंदन अधिनियम इसे नाम दिया गया है। और नए संसद भवन में पारित होने वाला प्रथम अधिनियम यह है। नए संसद भवन में पारित होने वाला प्रथम अधिनियम यह है। तीसरा महत्वपूर्ण तथ्य है कि देखिए, लोकसभा एवं राज्यों की विधानसभाओं में महिलाओं को 33% आरक्षण की व्यवस्था यह विधेयक यह, यह अधिनियम करता है। सबसे महत्वपूर्ण यह है कि देखिए कब पारित हुआ, तो लोकसभा में 20 सितंबर को पारित हुआ। लोकसभा में 20 सितंबर को पारित हुआ, पारित हुआ। राज्यसभा में 21 सितंबर को पारित हुआ और राष्ट्रपति महोदय ने 29 सितंबर को इस पे साइन किया। तो ये तीन डेट को या, याद रखना है एग्जाम की दृष्टि से। और जब यह विधेयक रखा गया तो 128वें नंबर का विधेयक था, किंतु जब यह अधिनियम बना तब 106 नंबर का है। यह भी ध्यान में रखना है। संसद के किसी भी सदन में, लोकसभा या राज्यसभा में जब कोई कानून बनाने के लिए विधेयक रखा जाता है तो उसे विधेयक कहते हैं, किंतु जब वह लोकसभा में पारित होता है, राज्यसभा में पारित होता है, फिर राष्ट्रपति महोदय जब साइन कर देती हैं, जब यह तीनों प्रक्रिया हो जाती है तब वह विधेयक अधिनियम बन जाता है। इस तथ्य को भी ध्यान में रखना है। नेक्स्ट देखिए कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 सबसे महत्वपूर्ण कि किस संस्थाओं ने इसे जारी किया है, तो वीपो, कार्नेल विश्वविद्यालय और इंसीड बिजनेस स्कूल, इन तीन संस्थाओं ने मिलकर ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 को जारी किया है। पहले स्थान पे देखिए इसमें स्विट्जरलैंड है, पहले स्थान पे इसमें स्विट्जरलैंड है, इंडिया का स्थान 40वां है और अंतिम 132वें स्थान पे अफ्रीका का देश अंगोला है। नेक्स्ट देखिए कि economic freedom of the world 2021, 2021 की डेटा के आधार पर तैयार किया गया है। Economic freedom of the world अर्थात आर्थिक स्वतंत्रता का सूचकांक। इस तो इसको फ्रेजर इंस्टीट्यूट कनाडा के है, फ्रेजर इंस्टीट्यूट ने इसे जारी किया जो कि कनाडा का इंस्टीट्यूट है। और इसमें पहले स्थान पर देखिए सिंगापुर में है। Economic freedom of the world 2021 की पहली सूची में सिंगापुर है। भारत का स्थान 87 है और एक स्थान वेनेजुएला का है। एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है पीएम विश्वकर्मा योजना। पीएम विश्वकर्मा योजना सबसे महत्वपूर्ण की योजना कब आरंभ हुई? तो आरंभ हुई है 17 सितंबर 2023 को, विश्वकर्मा पूजा के दिन ही 17 सितंबर 2023 को यह आरंभ हुई है। और इसमें 18 ट्रेड्स अर्थात 18 व्यापार के कारीगरों को लाभ मिलेगा इससे, पीएम विश्वकर्मा योजना से। तो किस लिए लॉन्च की गई है यह? तो कोई भी कारोबार प्रारंभ करने, उस कारोबार का विस्तार करने और उसमें उस कारोबार के संबंध में कुशलता एवं दक्षता को बढ़ावा देने के लिए योजना लॉन्च की गई है। इसमें क्या प्रावधान है? तो इसमें देखिए तीन लाख तक का ऋण, पीएम विश्वकर्मा योजना में तीन लाख रुपए तक का ऋण पांच परसेंट वार्षिक ब्याज दर पे सरकार देगी। नेक्स्ट देखिए रामनाथ कोविंद समिति, एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण रामनाथ कोविंद समिति किस लिए है? तो एक देश एक चुनाव पर सुझाव देने के लिए। नेक्स्ट देखिए यूनेस्को विश्व धरोहर सूची 2023, यूनेस्को विश्व धरोहर सूची 2023 सबसे महत्वपूर्ण की देखिए इसमें भारत के दो स्थलों को शामिल किया गया है। पहला देखिए शांति निकेतन, दूसरा है होयसल के पवित्र मंदिर समूह। तो भारत के दो स्थलों को इसमें शामिल किया गया है, शांति निकेतन जिसको देवेंद्रनाथ टैगोर ने इसका निर्माण किया था। अब भारत के यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में भारत के कितने स्थल शामिल हो गए हैं? तो अब 42 स्थल इसमें शामिल हो गए हैं, जिसमें से 34 स्थल सांस्कृतिक हैं, सात स्थल प्राकृतिक हैं और एक स्थल मिश्रित है। इस प्रकार भारत के यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में 42 स्थलों को शामिल अब तक किया जा चुका है। सातवां देखिए प्रश्न की जकार्ता इंडोनेशिया, जकार्ता इंडोनेशिया में हाल ही में देखिए तिरालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन हुआ था। आसियान शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पे हुआ था? जकार्ता इंडोनेशिया में। एग्जाम के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहीं पे जकार्ता में ही अठारहवां पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन हुआ था और यहीं जकार्ता में ही बीसवां भारत आसियान शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया था। यह भी ध्यान में रखना है कि आसियान में कुल 10 सदस्य देश शामिल हैं और आसियान का गठन उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में हुआ था और आसियान का मुख्यालय इंडोनेशिया के जकार्ता में ही है और यहीं पर 2023 का सम्मेलन भी हुआ है। इसी सम्मेलन में एक देश है तिमोर लेस्टे, तिमोर लेस्टे को शामिल करने का निर्णय लिया गया। अभी शामिल नहीं हुआ, लेकिन आसियान का ग्यारहवां सदस्य देश बनेगा जल्द ही तिमोर लेस्टे। इस तथ्य को भी ध्यान में रखना है। अफ्रीका में देखिए, अफ्रीका में टोटल कितने देश हैं? अफ्रीका महाद्वीप में टोटल चौवन देश हैं, उसमें से चार देश हाल ही में चर्चा में थे पिछले महीनों, जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो जिम्बाब्वे, तो जिम्बाब्वे में देखिए यहाँ के राष्ट्रपति हैं मनागाग्वा, मनागाग्वा यहाँ के राष्ट्रपति हैं और इनकी नियुक्ति हुई है। इस, इस तथ्य को ध्यान में रखना है। दूसरा देखिए गैबान, गैबान देश है अफ्रीका में और यहाँ के राष्ट्रपति हैं, राष्ट्रपति थे Ali Bongo Ondimba, Ali Bongo Ondimba यहाँ के राष्ट्रपति थे और इनकी सरकार को सेना ने बर्खास्त कर दिया, अर्थात सैन्य तख्ता पलट हुआ कहाँ पे? अफ्रीकी देश गैबान में। राष्ट्रपति थे अली बोंगो ओडिंगमा। अफ्रीका का तीसरा देश महत्वपूर्ण था एग्जाम की दृष्टि से लीबिया। लीबिया में देखिए भूमध्य सागरी तूफान आया, भूमध्य सागरी तूफान लीबिया में आया और जिसका नाम रखा गया डेनियल। डेनियल क्या है? भूमध्य सागरी तूफान है जो कि लीबिया में आया था और यहाँ पे दस हजार से अधिक लोग मारे गए थे। बहुत ही त्रासद घटना हुई यहाँ पे। अफ्रीका का चौथा देश एग्जाम के दृष्टि से महत्वपूर्ण था इस बार मोरक्को। तो मोरक्को में देखिए हाल ही में भूकंप आया था और इस भूकंप के कारण तीन हजार से अधिक लोग मारे गए थे। अनेक बार जो देश चर्चा में रहते हैं उनकी राजधानी सुमिलित करने को देता है। तो देखिए जिम्बाब्वे की राजधानी है हरारे, गैबान की राजधानी है लिब्रेविल्ले, लिब्रेविल्ले कहाँ की राजधानी है? गैबान की। लीबिया की राजधानी है ट्राईपोली, ट्राईपोली कहाँ की राजधानी है? लीबिया की। और मोरक्को की राजधानी है रबात, मोरक्को की राजधानी है रबात। इस तथ्य को भी ध्यान में रखना था, रखना है। तो दोस्तों ये था नवंबर 2023 प्रतियोगिता_दर्पण और क्रॉनिकल के बहुत ही महत्वपूर्ण currentaffairs पार्ट टू है। यह पार्ट वन पहले ही अपलोड हो गई, जल्दी इसका अगला भाग अपलोड किया जाएगा। तब तक सादर नमस्कार।